जहां एक कहावत है कि कपडों से ज़्यादा भिक गए कफन और अंदबक्त कहते हैं मजबूत हाथों में हैं बक्तन, दोयार 14 से पहले यहां यह कहते रहे कि नागरिकों की सरक्षा का सरकार का है जिम्मा, 2-12 पहुंचते पहुंचते देश को पता चल गया कि सरकार का निर्टत्व करने बाला ही निकलानी कमा जहां ग्रे मंत्री ये कहते हैं कि जम्मौ कश्मीर में अमन और शांती है जम्मौ कश्मीर में आंतगबाद खत्म हो गया है लगवग लगवग हम समापती के कगार पे हैं अंतकबाद को लेकर लेकिन जुठे आंकड़े देना कोई बात ही यंता पार्टी से ही सीखे जहां आपके साथ एक आंकड़ा हागर हम साचा करें पांच अगर दो यार उननीस से नो जुलाई दो यार बाइस तक सिर्फ एकसो अठाइस सुरक्षा कर्मी हमारे शहीद हुए हैं जिनमें एकसो अठारा लोकल लोग हमारे मारे गए और बाइस जून दो यार बाइस दक चार पंचाइब के नुमाइंदे भी हमारे इस आंतकबाद की बेंट चड़ गए हैं हो मिनिस्टर जी दो यार उनीस से पहले यह कहते दिए कि रोडा है जिसको हम हटा रहे हैं अब इसके बाद जम्मो कशमी में आमन और शांती होगी जम्मो कश्मीर में आंतकबाद के गट्राएं जोहां बिलकुस मापत हो जाएंगी जम्मो कश्मीर के लोग सुरक्षित होंगे लेकिन इसके बिपीत जम्मो कश्मीर के अंदर आंतक बाद कश्मीरी पंडित को टार्गेटिंग किलिंग करता है दिहारी लगाने वाले मजदूर को किलिंग करता है दुकान पे पैटे दुकानदार्प की केलिंग करता है और सरकार सुरक्षा देने में नकाम साबित होती है इसी सरकार का दिया हुआ अंकड़ा है पार्लिमेंट में जहां राच्चे सवा में आपके मंतरी ये कहते है कि 2019 के बाद कोई भी पलाइन कश्मीरी पंडित का नहीं हुआ जबकि सरकार को ये पताना चाहिए था पार्लिमेंट में कि आपके सरकार में आने के बाद आपने कितने कश्मीरी पंडितों को कश्मीर में बसाया जो अपने खेत में खेती कर रहा है जो अपने दुकान बेचा के बैरा जो अपने जलाए हुए गर का निर्मान करके वापस उस गर में हैं लेकिन एक कहते हैं कि दो यार उनिस के बाद कोई पलाइन ही नहीं हुआ बलकि जो पलाइन 1990 में हुआ था सरकार ने पार्लिमेंट के अंदर भी जूट बोला